Hello hello and welcome back to Cisco ACI design and implementation. आज है Lecture नंबर फोर और देखते हैं कि Lecture फोर में क्या है हमारे पास। अभी तक हम लोग Lecture वन टू थ्री में ACI ओवरव्यू और ACI फैब्रिक कवर कर चुके हैं। अब हमारे पास है Lecture नंबर फोर जो है Fabric Access Policies. Basically Fabric Access Policies में हम इंटरफेस को कॉन्फ़िगर करेंगे, जैसे कि हमारे पास है for example spine one, spine two, leaf one, leaf two, ये हमारा नेटवर्क बना हुआ है। अब लीफ्स की जो कॉन्फ़िगरेशन है पोर्ट की, वो सारी कवर्ड होंगी Fabric Access Policies में। क्या कॉन्फ़िगरेशन है यहाँ पे? फॉर एग्जांपल हमारे पास स्पीड डुप्लेक्स हो गया, हमारे पास सीडीपी हो गया, सीडीपी हो गया, हमारे पास एलएलडीपी हो गया, ये हमारे पास स्टॉर्म कंट्रोल हो गया। ये सारी कॉन्फ़िगरेशन हम Fabric Access Policies में करेंगे। ये कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट करने के बाद क्या हमारी दो पोर्ट्स आपस में कम्युनिकेशन कर सकती हैं? नहीं कर सकती। क्यों? क्योंकि हमारे पास ईपीजी और कॉन्ट्रैक्ट नहीं कॉन्फ़िगर हुआ है अभी। अब पहले देखते हैं कि हमारे पास जो एग्जिस्टिंग वे ऑफ नेटवर्किंग है या वे ऑफ कम्युनिकेशन है वो क्या है और ACI क्या कहता है। अच्छा, हमारे पास एग्जिस्टिंग वे ऑफ कम्युनिकेशन या नेटवर्किंग उसको कहते हैं NCI, network centric infrastructure. NCI में क्या होता है कि हमारा एक अलग कैटलिस्ट स्विच लगा हुआ है, ये इसकी इंटरफेसेस हैं, ठीक है। अब इसमें आप कह लें कि ये है VLAN टेन और ये है आपका VLAN इलेवन। अब बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है कि जितने भी यूज़र्स VLAN टेन में हैं वो आपस में कम्युनिकेशन कर सकते हैं, और ज़ाहिर सी बात है जितने भी यूज़र्स VLAN इलेवन में आपस में कम्युनिकेशन कर सकते हैं। लेकिन यूज़र्स VLAN टेन और इलेवन में बाय डिफ़ॉल्ट कम्युनिकेशन नहीं कर सकते। इसके लिए हमें इंटर VLAN रूटिंग वगैरह करनी पड़ती है, ठीक है। अब ACI क्या कहता है? अच्छा, NCI में जो मैंने एक्सप्लेन किया इसका ये मतलब है कि कम्युनिकेशन डिपेंड करती है VLAN या सबनेट के ऊपर। ACI कहता है भाई आप ये सब चक्कर छोड़ दें VLAN सबनेट के, आप ऐसा करें कि अभी बताते हैं कैसा करें। ये आपका S one, S two, L one, leaf two. ACI कहता है कि आपकी यहाँ पे इंटरफेसेस हैं, अब ये है आपका VLAN 10 में, ये है VLAN 10 में, और ये है आपके बाकी दो इंटरफेस VLAN 11 में। ACI कहता है कि अगर आपके यूज़र सेम VLAN में हैं तो भी वो कम्युनिकेशन बाय डिफ़ॉल्ट नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि ये सेम EPG में नहीं है। ACI कहता है आप VLAN और सबनेट के ऊपर जो आपकी डिपेंडेंसी है कम्युनिकेशन की उसको छोड़ दें और आप डिपेंडेंसी ले आइए EPG के ऊपर। EPG क्या है? एंड पॉइंट ग्रुप। ये एक समझे कि कंटेनर है या एक एक रूम है। यहाँ पे जितने भी यूज़र्स होंगे regardless of their VLAN association वो आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं क्योंकि वो सब एक EPG में है। अब VLAN 10 भी है, 11 भी है, आपस में बाय डिफ़ॉल्ट कम्युनिकेशन कर सकते हैं। ठीक है, तो अब ऐसा भी हो सकता है कि हमारे पास एक और EPG है, ये है फॉर एग्जांपल EPG user कर लें आप, ये है EPG server, VLAN 11 यहाँ भी है, VLAN 11 यहाँ भी है, दोनों डिफरेंट EPGs में है, कम्युनिकेशन कर सकते हैं? नहीं कर सकते। तो अब क्या करें, हमारे पास दो EPG हैं, दोनों में यूज़र्स हैं, कम्युनिकेशन करवानी है, तो क्या करें? तो हम कॉन्ट्रैक्ट डिफाइन करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट बनाएंगे दोनों EPG के बिटवीन। और कॉन्ट्रैक्ट क्या है भाई? कॉन्ट्रैक्ट सिर्फ और सिर्फ ACL है, एक डिटेल ACL है जिसमें आप लगाएंगे source port, source port, source IP, destination port, destination IP। Detail define करें कौन सी आपके पास आपको प्रोटोकॉल रन करना है, पिंग है, ICMP है, या आपका HTTPS है, या आप इसमें डिफाइन करें और आपकी कम्युनिकेशन हो जाएगी। ठीक है, तो NCI कहता है, नेटवर्क सेंट्रिक इंफ्रास्ट्रक्चर कहता है कि अगर आपके यूज़र सेम VLAN या सेम सबनेट में है तो by default they can communicate, और अगर वो डिफरेंट VLAN में है तो भी कम्युनिकेशन हो सकती है, लेकिन फिर आपको इंटर VLAN रूटिंग वगैरह करनी पड़ेगी। ACI कहता है कि भाई inter VLAN routing, VLAN subnet, इन सबको आप भूल जाइए और ईपीजी और कॉन्ट्रैक्ट को याद रखिए। अगर आपके पास यूज़र सेम वीलैन में है अकॉर्डिंग टू एसीआई, अगर आपके पास 10 यूज़र सेम वीलैन में है फिर भी वो कम्युनिकेशन नहीं कर सकते अगर वो डिफरेंट ईपीजीज में है। तो यूज़र्स को कम्युनिकेट करने के लिए, कम्युनिकेशन करवाने के लिए एसीआई में आपको सबको सेम ईपीजी में रखना होगा। और अगर हमारे पास डिफरेंट ईपीजीज हैं, चार डिफरेंट ईपीजी हैं और मैं चाहता हूँ कि चारों के यूज़र आपस में कम्युनिकेट करें, तो क्या करना पड़ेगा? तो हमें कॉन्ट्रैक्ट बनाना पड़ेगा। कॉन्ट्रैक्ट क्या है? कॉन्ट्रैक्ट बेसिकली एसीएल है। इसमें डिफाइन होता है source port, source IP, destination port, destination IP. आप उसके बाद आप डिफाइन करें कि आपका प्रोटोकॉल कौन सा रन होना है, ICMP, HTTPS, whatever whatever protocols run होने हैं वो डिफाइन करें और आपकी कम्युनिकेशन हो जाएगी। ये मेजर डिफरेंस है एनसीआई नेटवर्क सेंट्रिक इंफ्रास्ट्रक्चर या हमारी एग्जिस्टिंग वे ऑफ नेटवर्किंग में और एसीआई में। और मुझे जहाँ तक याद आ रहा है कि मैंने पिछली पिछली किसी स्लाइड में बताया था कि ये इंटरव्यू में एक मेरे पास क्वेश्चन आया था एक दफ़ा कि एसीआई के पर्सपेक्टिव से बात करनी है हमें, ठीक है, कि हमारे पास दो यूज़र्स हैं, आपस में कम्युनिकेशन नहीं हो रही, अब क्या चेक करें। जब मैं कह रहा हूँ एसीआई की पर्सपेक्टिव से बात कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप ये ये सब भूल जाइए कि फिजिकल कनेक्शन है कि नहीं है, आईपी है कि नहीं, ये सब भूल जाइए, एसीआई के पर्सपेक्टिव से बात करनी है। तो अगर दो यूज़र्स में आपस में कम्युनिकेशन नहीं हो रही है तो सबसे पहले तो मैं चेक करूँगा कि दोनों सेम ईपीजी में है कि डिफरेंट ईपीजी में। अगर दोनों डिफरेंट ईपीजी में हैं तो मैं चेक करूँगा कि दोनों के पास दोनों के कॉन्ट्रैक्ट डिफाइन है कि नहीं है। अगर कॉन्ट्रैक्ट भी बना हुआ है तो मैं कॉन्ट्रैक्ट के अंदर जाके देखूँगा कि भाई कौन से प्रोटोकॉल अलाउ हैं, अलाउ हैं, आईसीएमपी है कि नहीं है, फाइल शेयरिंग है कि नहीं है, जो भी जो भी जिस भी तरह की कम्युनिकेशन नहीं हो पा रही है मैं उसका पोर्ट नंबर चेक करूँगा कि अलाउ है कि नहीं कॉन्ट्रैक्ट में। और कॉन्ट्रैक्ट क्या है? कॉन्ट्रैक्ट बेसिकली एसीएल है। हाँ, और अगर यूज़र्स सेम ईपीजी में और फिर भी कम्युनिकेशन नहीं हो पा रही है तो मैं चेक करूँगा कि कहीं माइक्रो सेगमेंटेशन तो कॉन्फ़िगर नहीं है, और अगर वो नहीं है तो फिर मैं कहूँगा कि अच्छा अब मैं फिजिकल कनेक्शन देख लेता हूँ यार, क्योंकि मैंने एसीआई की सारी चीज़ें मैंने चेक कर ली हैं। और माइक्रो सेगमेंटेशन जैसे मैंने अभी कहा तो अब ये प्राइवेट वीलैन की तरह होता है, इसको आगे जाके डिस्कस करेंगे। ओके, तो हमने तो अभी हमने देखा कि यूज़र्स को कम्युनिकेशन को कम्युनिकेट कराने के लिए एसीआई इन्वायरमेंट में हमें बेसिकली दो तरह की कॉन्फ़िगरेशन करनी करनी है। एक तो है Fabric Access Policies जिसमें कि पोर्ट की कॉन्फ़िगरेशन होगी, दूसरा है एप्लीकेशन प्रोविजनिंग जिसमें हम ईपीजी और कॉन्ट्रैक्ट डिफाइन करेंगे, मतलब कि पॉलिसीज़ बनाएंगे कि कौन सा यूज़र किस यूज़र से कम्युनिकेशन कर सकता है और किससे नहीं कर सकता। अभी हम क्या करते हैं कि अगर हमारे पास एक स्विच है इसकी पोर्ट्स हैं। इसको कॉन्फ़िगर करना है तो हम स्विच को लॉगिन करेंगे, इस इंटरफेस पे जाएंगे और जो भी हमें कमांड्स कॉन्फ़िगर करनी है धड़ाधड़ उस पर टाइप किया और पोर्ट आपकी तैयार हो गई। ACI कहता है भाई ऐसा नहीं चलेगा यहाँ पे। ACI में आपको सबसे पहली चीज़ आपकी बेटर प्लानिंग होनी चाहिए। आपको पहले से पता होना चाहिए कि आपकी जो इंटरफेसेस हैं उस पर कौन सी डिवाइस कनेक्ट होगी, उस पर क्या कॉन्फ़िगरेशन आएगी, और फिर आप ए एपिक में जाएंगे, वो सारी कमांड्स टाइप करेंगे, बिल्ड करेंगे, उसके बाद उन कमांड्स का ग्रुप बनाएंगे। अभी तक हम जो काम कर रहे हैं ना, स्विच का, स्विच की बात नहीं करें, सब एक एपिक पे हो रहा है। पहले हमने कमांड्स टाइप की, फिर ग्रुप बनाया उन कमांड्स का, उसके बाद हमने इस ग्रुप को, जिसको हम कहते हैं आईपीजी, जो कमांड्स हैं उसको कहते हैं इंटरफेस पॉलिसीज, और जो ग्रुप बनेगा उस पॉलिसी का उसको कहते हैं इंटरफेस पॉलिसी ग्रुप। फिर हमने इस ग्रुप को अप्लाई कर दिया लेआउट के, स्विच लेआउट के ऊपर, इसको कहते हैं इंटरफेस प्रोफाइल। ये जो स्विच का लेआउट मैं कह रहा हूँ, ये स्विच नहीं है, सिर्फ लेआउट है। ये इस स्विच के लेआउट में हमें ये पता होना चाहिए कि जो हमारे पास स्विच है, एक्चुअल स्विच, फिजिकल स्विच, उसमें कितनी इंटरफेसेस हैं और कितनी इंटरफेसेस पे हमें कौन सी डिवाइसेस कनेक्ट करनी है। फॉर एग्जांपल 1 से लेके 10 तक मेरे पास यूज़र्स हैं, 11 से लेके 20 तक मेरे पास सर्वर्स हैं। तो आईपीजी जो हम बनाएंगे, जैसे कि यूज़र की आईपीजी है या सर्वर की आईपीजी है, उस आईपीजी को हम असाइन कर देंगे स्विच के लेआउट से। जो शुरू में बताया था ना कि हम कॉन्फ़िगरेशन बनाएंगे एपिक में, उसके बाद फिर उसको पुश करेंगे, तो अभी वो वाली बात हो रही है। अभी हम यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन बना रहे हैं, अभी तक हमने पुश नहीं किया स्विच पे, ठीक है। जब इंटरफेस प्रोफाइल से आईपीजी को लिंक कर देंगे, फिर इसको पुश करेंगे हम लीफ के ऊपर। दोबारा देखते हैं, सबसे पहले कमांड्स टाइप करेंगे या कमांड्स बिल्ड करेंगे, उसके बाद उन कमांड्स का ग्रुप बनाएंगे, वो आईपीजी बन जाएगा। उसके बाद उस आईपीजी को हम लिंक कर देंगे स्विच लेआउट से। और लेआउट क्या है, लेआउट बताएगा, लेआउट में डिफाइन है कि हमारे पास 56 पोर्ट्स हैं स्विच में, 1 से 10 यूज़र हैं, 11 से 20 सर्वर हैं, ठीक है।
जब हम इंटरफेस प्रोफाइल या स्विच लेआउट से आईपीजी को लिंक कर देंगे, इसके बाद इंटरफेस प्रोफाइल को पुश करेंगे लीफ के ऊपर, ठीक। तो थर्ड स्टेप में जाके, फोर्थ स्टेप में जाके हम कॉन्फ़िगरेशन बेसिकली पुश कर रहे हैं लीफ के ऊपर, और अभी ये लैब्स पे करेंगे और फिर ये देख लेंगे कि कैसे होता है। तो ये जो हमारी फिजिकल टोपोलॉजी है, इसमें हमारे पास, इसमें हमें क्या क्या करना है। सबसे पहले तो हम देखेंगे कि हमारे पास स्विचेस तीन लगे हुए हैं, ठीक है। मैंने तीन स्विच लगाए हुए हैं यहाँ पे। लेट्स से कि switch one, switch two, switch three. तीन स्विच क्यों लगाए हैं? इसलिए इसलिए लगाए हैं क्योंकि तीनों स्विच का फिजिकल कनेक्शन मैंने अलग अलग तरह से दिया ताकि हम कॉन्फ़िगर करके देखें। यहाँ पे हमारे पास सिंगल वायर है, यहाँ पे हमारे पास पोर्ट चैनल बना हुआ है, यहाँ पे हमारे पास वर्चुअल पोर्ट चैनल बना हुआ है। जैसे कि नेक्सस में कहते हैं या नेक्सस में ऐसे काम करते हैं कि हमारे पास अगर पोर्ट चैनल बना हुआ है और, और एक एंड जो है वो एक स्विच से कनेक्ट है और बाकी एंड्स जो हैं वो दो डिफरेंट फिजिकल स्विचेस से कनेक्ट हैं, लेकिन ये वर्चुअल पोर्ट चैनल बनेगा यहाँ पे, ठीक। और उसके बाद हमारे पास, अच्छा, ये जो हमारे पास एनवायरनमेंट है ये ACI एनवायरनमेंट है, और ये जो डिवाइस लगी हैं switch one, switch two, router one, router two, switch three, ये ACI एनवायरनमेंट से बाहर लगी हुई हैं। और जब भी कोई डिवाइस, या ये कह लें कि जब भी layer two switch ACI environment से कनेक्ट होगा और layer two other than ACI है, तो उसको हम एल टू आउट कहते हैं, जो कि हमारा ये है, राइट। और कोई हमारी रूटिंग डिवाइस है, लेयर थ्री डिवाइस है, may be layer three switch है या रूटर है, अगर वो ACI एनवायरनमेंट से कनेक्ट है, जैसे यहाँ पे और यहाँ पे, तो उसको हम कहते हैं एल थ्री आउट। अब ये एल थ्री आउट आपका इंटरनेट भी हो सकता है, आपका एम पी एल एस भी हो सकता है, आपका एस डी वैन भी हो सकता है, कोई भी आउटर वर्ल्ड से आपसे कनेक्ट है अदर देन ACI एनवायरनमेंट से अदर जो कनेक्ट है वो है एल थ्री आउट है। उसके अलावा हमारे पास क्लाइंट है। अब क्लाइंट एक्सेस करेगा फ्रंट एंड सर्वर को, फ्रंट एंड सर्वर का एक्सेस करेगा बैक एंड सर्वर को। ये क्यों मैं कह रहा हूँ, ये क्या हो रहा है, इसको देखते हैं कि ये क्या है। बेसिकली ये है three tiered application architecture. Three tiered application architecture या इंफ्रास्ट्रक्चर।
अब ये क्या होता है? अच्छा, फॉर एग्जांपल हमारे पास है ये यूज़र बैठा हुआ है, इसको एक्सेस करनी है अपनी बैंक की वेबसाइट, ठीक है। ये है बैंक का फ्रंट एंड सर्वर। जब हम बैंक की वेबसाइट पे जाते हैं तो जो पेज हम देख रहे होते हैं बेसिकली वो फ्रंट एंड सर्वर पे होता है। और ये है हमारा डेटाबेस और या बैक एंड सर्वर। जो स्टेटमेंट चाहिए अपना यूज़र को वो बैक एंड सर्वर पे रखा हुआ है, लेकिन user can not directly connect to back end server, नहीं कर सकता। तो यूज़र कनेक्ट करेगा, एक्सेस करेगा बैंक की वेबसाइट को जो कि है front end server. Okay, front end server को एक्सेस करेगा यूज़र और यहाँ से रिक्वेस्ट जनरेट होगी जो कि जाएगी बैक एंड सर्वर पे, और यहाँ से स्टेटमेंट आएगा वापस फ्रंट एंड सर्वर पे और यहाँ से यूज़र के पास जाएगा। अब ACI के पर्सपेक्टिव से ये हमारा है यूज़र का EPG, ये हमारा है let's say front end server का EPG, ये हमारा है back end EPG, back end server EPG, ठीक है, ये है यूज़र। अब बाय डिफ़ॉल्ट ACI एनवायरनमेंट में जितने भी सर्वर लगे हैं फ्रंट एंड में वो आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं, जितने भी बैक एंड सर्वर्स हैं वो आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं, और जितने भी यूज़र्स हैं बाय डिफ़ॉल्ट ACI एनवायरनमेंट में कम्युनिकेट कर सकते हैं। लेकिन EPG user ये फ्रंट एंड EPG से कम्युनिकेट बाय डिफ़ॉल्ट नहीं कर सकता। इसी तरह से front end EPG by default back end EPG से कम्युनिकेट नहीं कर सकता। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए होगा, अभी डिस्कस किया था, इसके लिए हमें कॉन्ट्रैक्ट चाहिए होगा।
हमें डिफरेंट कॉन्ट्रैक्ट चाहिए होंगे। एक कॉन्ट्रैक्ट चाहिए होगा यूज़र को फ्रंट एंड से कम्युनिकेट कराने के लिए, एक कॉन्ट्रैक्ट चाहिए होगा फ्रंट एंड को बैक एंड से कम्युनिकेट कराने के लिए। और कॉन्ट्रैक्ट क्या है? कॉन्ट्रैक्ट भाई एक डिटेल्ड एसीएल है। इसके अंदर डिफाइन होता है कि आपकी सोर्स आईपी क्या है, आपकी सोर्स पोर्ट क्या है, और आपके कहने के डेस्टिनेशन आईपी क्या है, आपका डेस्टिनेशन पोर्ट क्या है, और प्रोटोकॉल कौन सा यूज़ कर रहे हैं आप, आईसीएमपी, एचटीटीपीएस, जो भी प्रोटोकॉल आप यूज़ कर रहे हैं। Basically contract is an ACL. अब यही चीज़ इस डायग्राम में है। क्लाइंट एक्सेस करेगा फ्रंट एंड सर्वर को, फ्रंट एंड सर्वर एक्सेस करेगा बैक एंड सर्वर को, और इसको हम कॉन्फ़िगर करेंगे एपिक के या एसीआई के सिमुलेटर में। अनफॉर्चुनेटली जैसे मैंने पहले भी बताया है कि सिमुलेटर के अंदर हम लोग टेस्टिंग नहीं कर सकते। हम लोग कॉन्फ़िगरेशन करेंगे लेकिन हम टेस्ट नहीं कर सकते या पिंग नहीं कर सकते या फाइल शेयर नहीं कर सकते between client and front end server, front end server and back end server. लेकिन बस कॉन्फ़िगरेशन करके उसको देख सकते हैं और खुश हो सकते हैं कि यार मैंने मैंने ए सी आई कॉन्फ़िगर किया है, एपिक कॉन्फ़िगर किया है। अच्छा, Fabric Access Policies कॉन्फ़िगर करने के लिए या इंटरफेस कॉन्फ़िगर करने के लिए हमें तीन प्रिंट आउट की ज़रूरत है। एक तो फिजिकल टोपोलॉजी है, इसका प्रिंट आउट निकाल लें, ठीक है। मैंने शुरू में बताया था कि लैब परफॉर्म करने के लिए जो मैं करवा रहा हूँ उसमें किसी भी वर्कबुक की या किसी भी मैनुअल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पाँच छः प्रिंट आउट हैं, ये सामने रखें और सारी लैब्स हो जाएंगी। एक तो फिजिकल टोपोलॉजी, इसका प्रिंट आउट निकालना है। उसके बाद हमारे पास है फिजिकल टोपोलॉजी और, और एंड कॉन्फ़िगरेशन। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं तो इसमें डरने की कोई चीज़ नहीं है, बहुत आसान है ये, ठीक है। इस इस पेज का प्रिंट आउट निकालना है। इसमें हमारे पास जैसे आप देख रहे हैं कि टोपोलॉजी है और सारी कॉन्फ़िगरेशन है। ये कॉन्फ़िगरेशन चलें समझ में आती है कि यार ये सब कॉन्फ़िगर करना है, लेकिन कर, करेंगे कहाँ पे, कैसे करेंगे, कौन सी स्क्रीन पे जाके करेंगे, तो उसके लिए एक हमारे पास है फ्लो चार्ट।
Access provisioning flow chart, physical topology and configuration and physical topology. ये मैं तीनों एक्सप्लेन करूंगा लेक्चर नंबर फाइव में और उसके फ़ौरन बाद ACI सिमुलेटर यूज़ करते हुए लैब्स परफॉर्म करेंगे। ये छोटा सा लेक्चर था 20 या 22 मिनट का। आई होप कि आपने एंजॉय किया होगा और आपको समझ में आया होगा, और अगर समझ में नहीं आया है तो पहले वाली बात की दोबारा देखें, समझ में आ जाएगा, और अगर समझ में नहीं आया तो नीचे कमेंट्स में लिखें, उसको दोबारा एक्सप्लेन कर देंगे। Thank you for watching and thank you for your time.